हेलो प्यारे दोस्तों तो स्वागत है आज के इस नए वीडियो पे। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं विधवा पेंशन या फिर विकलांग पेंशन या फिर दिव्यांग पेंशन या फिर जो वृद्धा पेंशन होता है उन सभी पेंशनों की बात करेंगे। अगर आपका पेंशन नहीं आ रहा है तो क्यों नहीं आ रहा है, और अगर आपका पेंशन नहीं बना है तो आप कैसे बनवा सकते हैं। I hope कि आज की वीडियो आपको लोगों के लिए बहुत उपयोगी होगी। तो वीडियो को ध्यान से पूर्वक से एकदम समझ के देखिएगा ताकि आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, अपने सभी जो सभी परिवार देख रहे हैं वीडियो को, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है और आपसे रिलेटेड यहाँ पर आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो की सूचना बनाई जाती हैं जो आप तक पहुँच पाएँ। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो भी आपकी यहाँ सूचना पहुँचेंगी, वरना नहीं पहुँचेंगी। नमस्कार, मेरा नाम है भीमा चित्रा और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल ट्रिकी नंबर वन। तो ट्रिकी नंबर वन की पहचान सही और सॉलिड ज्ञान। तो बात करते हैं विधवा पेंशन की। अगर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, चाहे किसी भी राज्य के हों, तो भी आपको सबको ये खबर मिलने वाली है। कैसे कर सकते हैं, क्या डेट होता है, कैसे क्या है, सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में होने वाली हैं। तो अगर हम आपको बताएं, देश के सभी अलग अलग राज्यों में विधवा पेंशन योजना चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से महिलाओं को पेंशन राशि दी जाती है। हर राज्य में सरकार द्वारा अलग अलग धनराशि महिलाओं को दी जाती है। योजना के तहत जिन लड़कियों, जिन महिलाओं के पति मर जाते हैं या फिर आप समझ सकते हैं, मेरे ज़ुबान से ऐसा निकल रहा, माफ़ी चाहेंगे, बट जो चीज़ें सही वो कहना पड़ता है। तो जिसके बाद उनकी कमाई का कोई साधन नहीं रह जाता, उन असहाय महिलाओं को वित्तीय राशि प्रदान करती है सरकार। तो इस योजना का लाभ पाने के लिए आवेदक के पास ज़रूरी दस्तावेज़ होने चाहिए, कुछ दस्तावेज़ होने चाहिए, तभी आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं, जिसकी मदद सरकार करती है। तो आपको बता दें, अगर आप आवेदन करना चाहते हैं, यदि किसी भी महिला का संतान या फिर नहीं संतान है और वे बच्चे 25 साल पूरे हो चुके हैं तो पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, आइए देखते हैं आज की इस वीडियो में। आपको बता दें, जिसके बाद महिला सारी जिम्मेदारी अपने बच्चों पर दे देगी। अगर आ, किसी महिला लड़की हो या फिर सरकार उन्हें पैंसठ साल से पेंशन देगी, तो केंद्र एवं राज्य सरकार के माध्यम से सभी विधवा महिलाओं के लिए सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना लागू किया गया है, जिसके लिए उन्हें प्रति माह आधार पर अलग अलग रूप से पेंशन सहायता प्राप्त की जाती है। इस पेंशन की राशि के माध्यम से विधवा महिलाओं का दैनिक दिनचर्या इस्तेमाल करने में या फिर कह सकते हैं उनकी थोड़ी मोड़ी मदद हो सकती है, जो भी उनकी मासिक त्रिमासिक रूप में लाभार्थी के महिला के अकाउंट में डीबीटी मतलब सीधे उनके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं। अब ये सारी बातें हो गई, लेकिन यहाँ पर बात यह है कि कैसे आप लाभ ले सकते हैं। तो विधवा पेंशन योजना में रजिस्ट्रेशन कैसे करें, ये आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में जानते हैं। यदि आप भी योजना से जुड़ना चाहते हैं, लाभ लेना चाहते हैं, आवेदन करना चाहते हैं, आपको कुछ स्टेप को फॉलो करना होगा। वो स्टेप यह है कि विधवा पेंशन योजना ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको राज्य के अनुसार आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा, जिसके बाद सामने होम पेज खुलकर आ जाएगा और वहाँ पर आपको विधवा यानी कि विंडो पेंशन की ऑप्शन मिलेंगे, वहाँ पर क्लिक करके आपको नया पेज खुलेगा। हालांकि ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आपने इस योजना का लाभ नहीं लिया है तो आप लाभ ले सकते हैं। जिसके बाद सामने आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा, उसमें आपको सारी डिटेल्स फिल करनी होगी।
अपना नाम, अपने हस्बैंड का नाम या फिर अपना एड्रेस या फिर आज़ाद निवास जो भी है, आपको सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। इसके बाद क्या होगा आगे आगे हम आपको बताते हैं। लॉगिन करके आप सबसे पहले अपने राज्य की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पर लॉगिन करके ऑप्शन देखेंगे और साथ में यूज़र नेम पासवर्ड आपके मैसेज पर आ जाएगा, यानी कि आपके मोबाइल पर एसएमएस द्वारा दे दिया जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, योजना का ऑफलाइन आवेदन भी आप कर सकते हैं। देखिए, अगर आप ऑनलाइन नहीं कर पा रहे हैं तो आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? ऑफलाइन आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले समाज कल्याण विभाग जाना होता है और समाज कल्याण विभाग हर ज़िले में होता है और डिस्ट्रिक्ट शहर में होता है। तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा या फिर आप नहीं जा पाते तो किसी को आपको भेजना होगा। तो यानी कि आपको कुछ ना कुछ तो करना होगा और वहाँ पर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाके आपको वेरिफिकेशन करवाना होगा। मतलब वो आपकी जांच करेंगे कि वाकई में आप असहाय हो, आपके पास कमाई का कोई साधन नहीं है। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद वो वेरीफाई कर देंगे और आपका पैसा आने लगेगा। सो I hope आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी रही होगी। अगर आपका कोई डाउट्स है, कोई क्वेश्चन है तो आप वीडियो पे एक बार कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मित्रों, आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। आप सभी सुखी और स्वस्थ रहें।